आज के इस नए दौर में भी कई ऐसे ग्रामीण क्षेत्र हैं जहां महिलाएं घूंघट में चार दीवारी के अंदर रहती हैं। समाज और रिवाज के तानों के डर से घर से अकेले बाहर निकलना भी खुद में अपराध समझती हैं। ऐसे में गोड्डा के मेहरमा की रहने वाली Anshu Devi जिले भर के महिला सम्मान की मिसाल बनी हुई हैं। सरकार के जे एस एल पी एस योजना से जुड़कर अंशु को ऋण मिला और ऋण में एक ट्रैक्टर दिया गया, जिसके बाद अंशु न सिर्फ समाज में आज पुरुषों की भांति सम्मान के साथ चल रही हैं, बल्कि उन्होंने अपने समूह में दिया गया ट्रैक्टर वह खुद से उसी ट्रैक्टर से खेती भी करती हैं और साथ में दीदियों की खेतों की जुताई भी खुद से कर देती हैं।
क्या नाम हो आपका?
अंशु कुमारी।
अच्छा, कब मिला ये ट्रैक्टर?
ये दो हज़ार तेईस में मिला है।
कैसे मिला, कौन से प्रोसेस से?
ये हम लोगों को जे एस एल पी एस के माध्यम से मिला है, कृषि विभाग के द्वारा।
हम्म। अच्छा, तो क्या आप खुद से चलाते हैं?
हाँ, खुद से चलाते हैं।
चलाना कब सीखे?
दो हज़ार तेईस में जब हम लोगों को मिला, उसके एक महीना पहले हम लोगों को जे एस एल पी एस के माध्यम से रांची में ट्रेनिंग दिया गया था, तभी हम लोग सीखे।
अच्छा, तो कितना आसान हो जा रहा है इस ट्रैक्टर के मिलने के बाद काम?
बहुत आसान है। पहले हम लोगों को होता क्या था कि दूसरे कोई को बोलना पड़ता था कि चलिए हम लोगों का खेत जोत दीजिए, खेत जोत दीजिए। तो अब हम लोग स्वतंत्र हो गए हैं कि जब मर्जी होता है अपना ट्रैक्टर लेते हैं और खुद से जाके खेत को जोत लेते हैं हम लोग।
अच्छा, कितना क्या लग रहा है कि इस ट्रैक्टर के मिलने से कितना मुनाफा पैसों का हो रहा है आपको?
लगभग हम लोग जो है अपना खेत तो जोतते ही हैं, साथ साथ हम लोग समूह की जो दीदी लोग हैं उनका भी बचत हो रहा है। जहाँ दूसरे दूसरे लोग ट्रैक्टर से एक हजार लेते हैं घंटा पे, तो हम लोग सात सौ आठ सौ रुपया हम लोग लेते हैं और जोतते हैं। दीदी का भी मुनाफा होता है, उसके साथ साथ हम लोगों का भी मुनाफा होता है।
अच्छा, और भी कोई लाभ मिला हो जे एस एल पी एस से?
जे एस एल पी एस से हम लोगों को बहुत लाभ मिला है। जे एस एल पी एस से यही है कि हम लोग छोटा छोटा ऋण लेकर के हम लोग अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं। अभी जे एस एल पी एस से बहुत सारी दीदी ऐसी है जो कि कुछ रोजगार नहीं करती थी, घर में बैठी रहती थी। अभी वो छोटा छोटा कौशल विभाग से प्रशिक्षण लेकर के वो अपना रोजगार कर रही है। जैसे चूड़ी निर्माण कर रही है, बड़ी बना रही है, पापड़ बना रही है।
अच्छा, आप ये ट्रैक्टर लिए हुए हैं।
हाँ, हम ये ट्रैक्टर लिए हुए हैं।
अच्छा, तो समाज में कुछ बोलता वगैरह नहीं है कि, कि आप महिला होकर ट्रैक्टर चला रही हैं ऐसा?
नहीं, पहले तो बोला जाता था कि जो है महिला लोग जो है आजकल बहुत पर्स टांग लेती है, इधर उधर जाती है, तो हम लोग को बहुत सुनना पड़ा। मगर हम लोग जब ट्रेनिंग ले लिए, खुद से करने लगे, तो समाज में भी सब लोग जानने लगे कि महिला अब स्वतंत्र हो गई है, वो खुद से अपने पैर पर खड़ा होकर के कार्य कर सकती है।